नमस्ते सभी भाई बैनों को नमस्ते परणाम आज मैं आपको थोड़ा बहुत बताने जा रहा हूं एकुप्रेशर कैसा भी भेंकर दर्ध हो शरीर में एकुप्रेशर से अपन 99.99% लाब पा सकते हैं कभी कभी तो लोग आते अपने पास हाथ ही नहीं इलता है तो थोड़ी देर में उनका हाथ क्या गर्दन गर्दन पुरा शरीर हिनले लग जाता है इतना जबर्दस्त है कैसा भी टेटा मेटा शरीर हो आज भी थोड़ा बहुत एकुप्रेशर का नोलेज रखके कहीं भी खबी भी किसी की भी सेवा कर सकते हो आपको चे सीर में दर्दों चे चुमब के सकती दे रखिए और दबाने से एकुप्रेशर करने से अपने भीतर विद्यूत्य सकती का संचार होता है इसी से अपने भीतर कोई भी खटिनाई है कोई परेशान यह कोई दर्द है वो दूर भागता है क्या करना यह अपनी पांच अंगुलियां इनमें सबसे सबसे अच्छा है इसके बाद यह साइनस की यह सारे पॉइंट हैं यह साइनस के लिए यह उपर वाले टोप पॉइंट साइनस के लिए नाख बेता हो सर्दी एक्कांशबॉन के यह साइनस के लिए माईगरींद के लिए शिरमेदर नहींदो या दबा देना इस ब्रेइन की दुरबलताय दूर होती है उसके बाद यह नीचे आते हैं, यह point है, यह है आखों के लिए, यह दिले दिले दबाने से आखों की ज्योति बढ़ती है, कई बार तो देखा कि बच्चों की एक पूटली इद़र जाती है, वह बहुत जबर्दस point है, यह कानों के लिए, मवा दाना, कम सुनना, पर दाफट करना जो बहरा आदमी उसको भी सुनने लग जाता है बहुत जबर्दस पोइंट है यह फेपड़ों के लिए यहां दबाने से फेपड़ों समंधी विकार दूर होते हैं सर्दी खासी तमा कैसे भी बिमारी हो उसके बाद यहां नीचे आते हैं यहां हाट के लिए कि कई बार हाट के वर रोज भी खुल जाते हैं यहां दबाने से बहुत जबर्दस पोइंट है यहां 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 के लिए उसके बाद इसके नीचे यह डायबिटीस के लिए देर देर प्रेसच करना रोज सुबह सुबह यह 30 सेश्य मिनर्ट तक रोज रोज कर सकतें इसके बाद यह यह आतों के लिए यह इदर यह आतों के लिए दबाना इसे आतों की बीमार्य दूर होंगी उसके बाद यह इदर थाइरोड के लिए उबरावा भाग है यह दबाने से थाइरोड अच्छी होती है यह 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 थाइरोड के लिए बाद में यह जो अंगुली मोड़ती है ल प्रोल अच्छा हो जाता होना चीह है आदा से देड़ फिर हम आपको विश्टार से बताएंगे फिर यह मुत्र समंधी बीमारी के लिए किसी को भी हो यहां से दबा लो बीच में से फिर यह है इधर यह सरवाइकल पेंद के लिए जो अपनी पिछे की गर्दन का इधर दर्द होता है यह पूरा यहां से दिमे दिमे प्रेस कर दो किसी से पेंद से हाथ से जैसे आपको लगे यहां तक दबा दो उसके बाद यहां यह गर्दन के लिए कंदे के लिए इतना पर बीच में पेट के लिए पिर यह इस्टों मस के लिए अमासह के लिए फिर सबसे बढ़िया पॉइंट है किसी की बीपी लो हो जाए उसको हाई करने के लिए बड़ी वारी अंगुली दबा देना किसी के लो हो उसको हाई करने के लिए दबाने किसी के हाई हो दो मिनट यह शेकिंड इसलिए तो कहते हैं मगनी पर अंगुटी पहना दो आजकल साधी होने पर लोगों को बीपी हो जाती यानि बीबी और बीपी का दोनों का थोड़ा थोड़ा चक्कर होता है यहां से दबा दो यह यहां से पूरी अंगुली को दबा दो यह पहन लेकि ऐसे ऐसे कर दो कैसा भी शरीर में दर्दो तू रंद आराम मिल जाता तू रंद आगे बहुत सारे पॉइंट है छोटे बचे पेसाब करते हो यहां से दबा दो बिस्तर में पेसाब करना पहले दिन बंद कर देते हैं दो खजुर के लादन रात को पुर यहां से दबा देना तो बिस्तर में ब्चे पेसाब करते हैं उनका पेसाब करना पहले दिन बंद हो जाता है और उसके बद को य इधर यह परोस्टेट के लिए फिरिये ओरी कर फाषे के लिए जंब को हुए उत्रेस के लिए जो को यह पीछे यहां कमर के लिए यहां दबाने से कमर अच्छी हो जाती है यहां से फिर यहां अंदर के और दबाते हैं इसका और इसका दोनों का मिलता है यहां दबाते हैं तो यहां से सीर दर्द ठीक होता है अंदर के और दबाते हैं यहां से ना भी ठीक होती है फिर यह है अल लिवर कडबर हो गया हो यहां दबाओ लिवर अच्छा हो जाएगा बहुत अच्छे पॉइंट है शुबह शुबह रोज दबाना और कम से कम एक शेर जरूर करना आगे सब लोगों को एक उप्रेसर के बारे में थोड़ा बहुत भी पता हो तो आराम से अपन दूसरों की शे बाइड से ऐसे ऐसे दबा सकते हैं बाद में किसी को प्रोस्टेट की बीमारी हो यह तो कान में उभरावा भाग इसको अशे दबा के उठक बटक निकाल दो इससे एक ठीक हो जाता है मेरे भाई बैन आप यह एक उप्रेसर सीको और कम से कम एक शेर तो जरूर बनता है सब क धन्यवाद रोज दो मिनट से पांच मिनट दबा लो फिर मैं लेक्याओंगा आपको लिए हाथों के लिए पोट बताएं अब आपको पैरों के लिए घुटने के लिए कितनी भी भेंकर बीमारी हो एक उप्रेसर से आप आश्च्रे जनक लाब होता है आप सोचते रह